Back to the channel. तो अब हम डिस्कस करने जा रहे हैं स्टेट वाइज जो स्टेट्स के निक नेम है, वहाँ से कौन सी रिवर फ्लोट करती है, वहाँ पे कौन सा डैम है, वहाँ के फेमस फेस्टिवल्स, वहाँ के फेमस आर्ट एंड कल्चर, ये सारी चीज़ें। तो सबसे पहला जो स्टेट हमने पिक किया है ये स्टेट है हमारा अहमदाबाद। अहमदाबाद के nick name Manchester of India, commercial capital of Gujarat, Boston of India, heritage city, twin city, nine night city, financial capital of western India, ये सारे आपके निकनेम हैं अहमदाबाद के। In plus of this Ahmedabad जो की जो ट्रिब्यूटरीज हैं वो इम्पोर्टेंट हो जाता है। राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज हैं सेई, सिरी एंड धामनी। एस एस डी हम ऐसे निकनेम में ऐसे याद रख सकते हैं। राइट बैंक में S S D, C, Siri, Dhamani और लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज में वाकल, हरनव, हाथमती, खारी, वत्रक। तो इसको लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज हम कैसे याद कर रख सकते हैं, एच स्क्वायर, डब्ल्यू स्क्वायर, के और right bank tributaries S square D या फिर एस एस डी, जैसे आपको याद रहे। राइट बैंक सी, सिरी, धामनी और left bank tributaries Wakal, Harnav, Hathmati, Khari, Vatrak, H square, W square और के। अब यहाँ पे नेक्स्ट जो है हमारा, ये हमारे डैम्स आ जाते हैं जो हमारे अहमदाबाद के सिटी के पास लोकेटेड हैं। तो यहाँ पे पहला है Dharoi dam, Hathmati dam, Guhai dam. ये तीन मेजर डैम्स हैं जो आपको अहमदाबाद में मिलेंगे, धरोई डैम, हाथमती डैम और गुहई डैम। नेक्स्ट हमारे कौन-कौन से इम्पोर्टेंट लेक्स हैं अहमदाबाद में। पहला है कांकरिया लेक। ये एक आर्टिफिशियल लेक है, जैसे आप इमेज में देख पा रहे हो बहुत बड़े से सर्कल में ये लेक बनी हुई है। ये एक आर्टिफिशियल लेक है और ये मल्टी साइडेड लेक है जो सुल्तान कुतुबुद्दीन ने बनवाई थी। मल्टी साइडेड मतलब जो हर साइड से ओपन होती है लेक, उसे मल्टी साइडेड लेक बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है चंदोला लेक। चंदोला लेक भी आर्टिफिशियल लेक है। इसको बनवाया था जो मुग़ल सल-, मुग़ल सुल्तान अहमदाबाद के थे, उनका नाम था तज़न खान न-, नरी अली। उनकी वाइफ ने ये लेक बनवाया था, Chandola lake. Next major crops जो हमारे अहमदाबाद के हैं, सबसे मेजर क्रॉप तो अहमदाबाद का राबी है, उसको विंटर क्रॉप भी कहते हैं और वो नवंबर से अप्रैल के बीच में हमेशा ग्रो किया जाता है। उसके अलावा maize, cumin, wheat, gram, onion, mustard, तो ये सारे मेजर क्रॉप्स हैं अहमदाबाद के। बट सबसे मेजर होता है ना एक, जो सबसे मेजर क्रॉप कौन सा है, तो सबसे मेजर क्रॉप है हमारा अहमदाबाद का राबी क्रॉप। नेक्स्ट हो जाता है हमारा अहमदाबाद का डांस। तो सबको पता है, एक तो बहुत फेमस गरबा, गरबा अहमदाबाद से ओरिजिनेट होता है और गुजरात में भी बहुत लोग खेलते हैं गरबा। नेक्स्ट इज़ टिप्पणी।
टिप्पणी अगर आप इमेज देख पा रहे हो तो एक प्ले टाइप का होता है जहाँ पे विमेन और मेल दोनों ही डांसर्स परफॉर्म करते हैं। इसमें सिर्फ विमेन बनी है तो इसमें कंफ्यूज मत होइएगा कि सिर्फ विमेन परफॉर्म करती हैं, इसको मेल फीमेल दोनों परफॉर्म करते हैं। And the dance form name is Tippani. तो टिप्पणी और गरबा दोनों डांस फॉर्म है हमारे अहमदाबाद के। नेक्स्ट बहुत फेमस फेयर्स और फेस्टिवल्स जो अहमदाबाद के हैं, एक तो नवरात्रि जो बहुत फेमस फेयर, अ, फेस्टिवल है, काइट फेस्टिवल जो बहुत फेमस है, जो, अ, नॉर्थ इंडिया में भी, अ, खिचड़ी जो जनवरी के टाइम होता है उस टाइम, अ, पतंग उड़ाई जाती है, तो काइट फेस्टिवल। रन उत्सव ये कच्छ का फेस्टिवल है और इसे अहमदाबाद में भी सेलिब्रेट किया जाता है, रन उत्सव। भावनाथ फेयर, शामलाजी फेयर, ये कुछ बहुत फेमस मेले हैं वहाँ के, फेयर आपके मेले हो जाते हैं। Modhera dance festival, Vavatha fair, Chitra Vichitra fair, Kavant fair, Dang Darbar festival, Bhadrapad Ambaji fair, paragliding festival भी, अ, अहमदाबाद में होता है। रावेची फेयर, तरनेतर फेस्टिवल और पोलो साइकिल रेस फेस्टिवल। तो ये कुछ बहुत फेमस फेस्टिवल और फेयर्स थे अहमदाबाद के। नेक्स्ट इज handloom. कौन सा हैंडलूम अहमदाबाद में बहुत फेमस है? तो एक तो पटोला हो गया आपका, जो ये, अ, डायगोनल के अंदर, जैसे आप इमेज देख रहे हो ना इसमें, तो डायगोनल के अंदर अगर इमेज बना होता है तो उसको पटोला बोलते हैं। नेक्स्ट इज आसावली साड़ी। ये साड़ी जो होती है ये आपकी सिल्क से इंस्पायर होती है और जो इसमें काम होता है वो बहुत महीन जरी का काम होता है, हैंड वर्क ज़्यादा होता है, आसावली साड़ी। नेक्स्ट इज मशरू। ये प्योर कॉटन पे आपका जो ब्लॉक प्रिंटिंग वगैरह होता है, टाई एंड डाई का प्रोसेस, उसको मशरू बोलते हैं। कच्छ वीविंग, जो कच्छ का जितना हैंड वर्क होता है, अगर स-, जैसे मिरर वगैरह लगा होता है ना ड्रेसेस में, तो वो भी कच्छ वीविंग में आता है। नेक्स्ट इज तांगली। तांगली भी आपकी एक टाइप की साड़ी होती है जिसमें आपका, अ, सिर्फ बॉर्डर बॉर्डर का मेन काम होता है और बाकी साड़ी में बहुत माइन्यूट माइन्यूट सा वर्क होता है। तो ये कुछ बहुत फेमस टेक, handloom textile हो गए हैं अहमदाबाद के। नेक्स्ट आर्ट एंड पेंटिंग्स जो बहुत ज़्यादा फेमस हैं, कच्छ लिप्पन आर्ट। आजकल आप लोगों ने इंस्टाग्राम और यूट्यूब पे भी बहुत ज़्यादा रील्स चल रहे हैं लिप्पन आर्ट, लिप्पन आर्ट, जिसमें वो फ़ोटो फ्रेम वगैरह या फिर सर्कल में फ्रेमिंग कर रहे हैं। तो ये आर्ट जो है ये ओरिजिनेट हुई है कच्छ रीजन में, गुजरात में। इसमें क्या होता है कि घर के बाहर, जैसे आप यहाँ पे भी इमेज में देख रहे हो, घर के बाहर वो डिज़ाइन बना हुआ है। तो घर के बाहर या ये क्ले से या फिर गाय के गोबर से विमेंस यहाँ पे ये, हाँ, डिज़ाइन बनाती हैं। ये मिट्टी में और मिरर वर्क के साथ, जो यहाँ पे वाइट वाइट जो मिरर है ना, वो असली में मिरर ही है, वो कुछ और नहीं है, वो मिरर ही लगाया हुआ है इन्होंने। तो एक आपका कच्छ लिप्पन आर्ट हो गया। दूसरा है मातानी पछेड़ी। तो मातानी पछेड़ी का मतलब होता है बिहाइंड द मदर गॉडेस। मातानी पछेड़ी जो है इसको कालमकारी भी बोलते हैं, बट ये वो कालमकारी नहीं है जो आपकी साउथ स्टेट्स में पाई जाती है, ये कालमकारी आपकी गुजरात की कालमकारी है।
ये जिस पेन से की जाती है वो पेन आपका बैम्बू ट्री से बना होता है, ठीक है। तो मातानी पचेड़ी, अगर ये Painting कभी आती है तो प्लीज़ कंफ्यूज मत होइएगा, ये Painting आपकी गुजरात अहमदाबाद से बिलोंग करती है। Next and last, Rogan art from Kutch. Rogan art ये जो है ये पर्शियन के टाइम से ये Painting की जाती है, वार्निश या फिर ऑयल Painting होती है ये। और इसमें जो डिज़ाइंस आपको मिलते हैं अधिकतर वो फ्लोरल मोटिव्स, एनिमल्स के, लोकल फोर्ट आर्ट, ये सब इसमें बताया जाता है। तो आज हमने डिस्कस किया है अबाउट अहमदाबाद। अब कल हम डिस्कस करेंगे अबाउट राजस्थान। राजस्थान के निक नेम्स, वहाँ पे कौन सी Painting है, कौन से डैम्स हैं, कौन से, अ, फेयर्स और फेस्टिवल सेलिब्रेट किए जाते हैं। तो, अ, वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you so much.